Hello everyone, welcome to Stock Money channel. इस वीडियो के अंदर हम आज एक Marketleader कंपनी के बारे में डिस्कस करेंगे जो कि एक अच्छे लेवल पर ट्रेड कर रही है और यहाँ से 30 टू 40 परसेंट अपॉर्चुनिटी इस स्टॉक के अंदर बन रही है। तो कौन सा स्टॉक है, क्या वो लेवल्स हैं और किस तरीके से आप लोगों को मनी मैनेजमेंट करना है और किस तरीके से आप लोगों को साइकोलॉजी रखनी है, पूरा इस वीडियो में डिटेल से डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकन पर जरूर क्लिक कीजिएगा, जिससे जो भी वीडियो मैं आने वाले टाइम में अपलोड करता हूं उसके नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिल सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले हम एनालिसिस करेंगे स्टॉक का फंडामेंटल्स की फंडामेंटली कितने स्ट्रांग है, because हम लोग स्टॉप लॉस ज्यादा लगाते नहीं और लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टर हैं तो हमें बिजनेस पर बिलीव करना पड़ेगा कंपनी के। अगर ट्रेडिंग कर रहे हैं तो फिर हम लोगों को चार्ट पर बहुत अच्छे तरीके से विद स्टॉप लॉस, टारगेट और सब कुछ हमें देखना पड़ेगा। लेकिन लॉन्ग टर्म के अगर आप लोग इन्वेस्टर हैं तो कंपनी का बिजनेस देखना बहुत जरूरी है, फंडामेंटल एनालिसिस करना भी बहुत जरूरी है, because chart के बेसिस पर आप शॉर्ट टर्म में मूवमेंट ले सकते हैं, लेकिन लॉन्ग टर्म में वही कंपनी आगे बढ़ेगी जिसका फंडामेंटल स्ट्रांग होगा। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जिस कंपनी के बारे में बात करें उस कंपनी का नाम है एस्ट्रल लिमिटेड। पाइप सेक्टर की Marketleader कंपनी है। 1996 से ये कंपनी चलती हुई आ रही है और अच्छा रिटर्न अपने इन्वेस्टर्स को बनाकर दिया है। बहुत जनों को करोड़पति इस स्टॉक ने बनाया है। अभी अगर मार्केट कैप की बात करते हैं हम लोग तो मार्केट कैप देखिए 34,170 करोड़ का है और मार्केट कैप देखिए 34,000 करोड़ का है। उसके बाद करंट प्राइस की हम लोग बात करते हैं तो 1700 रुपीस पर अभी करंटली ट्रेड कर रहा है। 52 वीक हाई देखिए 2525 का है और वहां से कितना बड़ा लो लगा है, तो बहुत बड़ा करेक्शन इस स्टॉक में आ चुका है। डिविडेंड कम देता है because growth बहुत ज्यादा है इसके प्राइस में। ROC return on capital employed बहुत ही अच्छा है, 30% का। अगर आरओसी कंपनी कोई मेंटेन कर रही है तो उसका मतलब है उसका मैनेजमेंट बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग है, पैसा बनाने आता है और हमें वही चाहिए। जिस कंपनी को पैसा बनाने आता है वो कंपनी का प्राइस ऑटोमेटिकली आप लोग देखिएगा लॉन्ग टर्म में अपने आप रिफ्लेक्ट होता है। शॉर्ट टर्म में वॉलेटिलिटी आ सकती है लेकिन लॉन्ग टर्म में वो कंपनी बहुत ज़्यादा ग्रो कर सकती है। और डेप्ट ना के बराबर है, इसको डेप्ट फ्री कंपनी भी कंसीडर कर सकते हैं। तो जो आपका अभी ये चल रहा है कि रीजन इन्फ्लेशन के कारण बहुत सारी कंपनीज पर दिक्कत आने वाला है, तो इस कंपनी को ज्यादा दिक्कत नहीं आने वाली है इन्फ्लेशन के कारण, because डेप्ट इतना कम है कि ये कंपनी मैनेज कर सकती है। ठीक है, उसके बाद देखिए प्रमोटर होल्डिंग 50% से ऊपर का है और एक भी शेयर प्लेज नहीं है, ये भी कंपनी के लिए बहुत बड़ा पॉजिटिव साइन है। अब मैं आप लोगों को बताता हूं कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट किस तरीके का है।
अब इस कंपनी के जब क्वार्टरली रिजल्ट को आप जब देखेंगे तब आप लोगों को पता चलेगा कि इस कंपनी में ऐसा कुछ भी बड़ा नहीं हुआ था जिसके कारण इस कंपनी में करेक्शन आ गया। अब कंपनी का देखिए दिसंबर क्वार्टर से मार्च क्वार्टर अभी देखेंगे तो सेल्स भी बढ़ा था, प्रॉफिट भी देखेंगे बढ़ा था, लेकिन हुआ क्या इस मार्च क्वार्टर को पिछले मार्च 2021 से कंपेयर करते तो वह 175 करोड़ का प्रॉफिट था, वहां से घटकर यहां आया। क्या हुआ देखिए यहां कम हो गया 2021 में, जो कि नेचुरली होना था, सेकंड फेज था कोविड का। उसके बाद देखिए वापस से प्रॉफिट बढ़ा, जैसे ही नॉर्मल हुआ उसके बाद कम हुआ है, तो ऑलमोस्ट देखा जाए तो ये कंपनी 3-4 क्वार्टर से फ्लैट चल रही है, इसीलिए इस कंपनी के प्राइस में आप लोगों को करेक्शन देखने को मिला, यहां से हमें पता चल गया। अब हम लोग देखते हैं इसका ईयर वाइज किस तरीके से प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट है, वहां से हमें पता चलेगा। सो सेल्स अगर हम लोग बात करें मार्च 2021 से मार्च 2022 में बढ़ा है। प्रॉफिट की बात करते हैं 400 करोड़ से चार सौ चौरासी, फोर एटी फोर करोड़ का हुआ है, 33 करोड़ का प्रॉफिट हुआ करता था 2011 में। आप लोग देख सकते हैं 10 से 11 साल में कितना बड़ा प्रॉफिट जंप हुआ है। तो आप लोग देखें कंपनी ने लगातार ग्रो किया है और ये कंपनी इसी तरीके से ग्रो करती जाएगी। तो इस कंपनी के फंडामेंटल और रिजल्ट में अगर देखें इतना बड़ा डिफरेंस नजर नहीं आ रहा है जितना हम लोगों को प्राइस पर देखने को मिला। उसके बाद बोरोइंग्स की बात करते हैं तो आप लोग देखें 98 करोड़ था, इन्होंने अपने बोरोइंग्स पर वर्क किया है। आप लोग देखें यहां पर देखें, यहां पर 2019 की देखिए आप लोग 275 करोड़ का डेप्ट हो चुका था, बोरोइंग्स हो चुकी थी, कम किया 80 करोड़ लाए और 100 करोड़ से अभी भी कम है डेप्ट। रिजर्व्स इन्होंने बढ़ा लिया है। उसके बाद C W I P 123 crore का इन्होंने इन्वेस्टमेंट करके भी रखा है। तो ये जब सारी चीजें नॉर्मल होगी और जैसे ही पॉजिटिव न्यूज आना स्टार्ट हुआ, कंपनी ने एक क्वार्टर भी अच्छा रिजल्ट अगर जनरेट कर लिया तो आप लोगों को एस्ट्रल पॉलिटेक्निक भागता हुआ नजर आएगा रॉकेट की तरह। फिर अगर हम लोग बात करें तो इस कंपनी में देखिए आप इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न देखिएगा, पब्लिक की होल्डिंग बहुत कम है, बड़े लोगों के पास इसका अच्छा खासा स्टॉक है, अच्छा खासा माल उठाकर रखा हुआ है, तो इस कंपनी में कभी भी बड़े मूव आ सकते हैं। और एफ आईज ने होल्डिंग घटाई थी मार्च 2022 में, ये भी आप लोग कंसिडर कीजिएगा। तो एस्ट्रल पॉलिटेक्निक का बिजनेस बहुत अच्छा है, फ्यूचर में ग्रोथ पोटेंशियल अच्छा है, सब कुछ अच्छा नजर आ रहा है फंडामेंटल्स पर। केवल अभी अच्छी कंपनी के 2-3 क्वार्टर फ्लैट आए हैं तो उससे ज्यादा फर्क नहीं पड़ता, उसका रीजन आप लोगों को क्लियर पता है कि किस लिए ऐसा हो रहा है। और साथ में फिर रशिया यूक्रेन हो गया तो सब कॉम्बिनेशन बन जाता है इस तरीके का, और एक अच्छे प्राइस पर स्टॉक चल रहा होता है। ये स्टॉक ब्रेकआउट देने वाला था लेकिन ब्रेकआउट नहीं दे पाया। अब हम लोग देखते हैं इसके हाई से कितना गिरा हुआ है, ये लेवल्स नोट डाउन करके रख लीजिएगा। हाई से ये 37% गिरा और अभी की प्राइस अगर कंसीडर करते हैं तो ऑलमोस्ट 30% डिस्काउंट में मिल रहा है। कितना मिल रहा है? 30% डिस्काउंट में। करंट प्राइस पर एंट्री की जा सकती है, बिल्कुल की जा सकती है, लेकिन उससे पहले मैं आपको प्राइस एक्शन समझा देता हूं।
तो प्राइस एक्शन की जब हम बात करते हैं तो आप लोग देखिए एरो लगाकर रख रखे हैं मैंने, यहाँ पर बार बार स्टॉक रिवर्स कर रहा था और इसीलिए जो सपोर्ट, ये बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट था जो कि लेवल था 1880 का। यहाँ से नीचे ब्रेक हुआ तो एक बार यहाँ हमें चांस मिला था पोजिशनल ट्रेड लेने का। हम यहाँ पर तो लेते नहीं, यहाँ पर लेते ऑलमोस्ट। तो वहाँ से यहाँ से भी अगर हम लोग देखते हैं तो यहाँ से हम लोगों को एक 14-15 परसेंट का मोमेंटम मिला, ठीक है। ये रिटर्न हमने पोजिशनल ट्रेडिंग में निकाला, उसके बाद इसको जैसे ही तोड़ा, हमें पता था ये वो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट था तो अब करेक्शन बड़ा आएगा, और 1576 का लेवल निकाल कर रखा था और 1620 के आसपास में इसने लो लगाया, और वहाँ से भी अगर 1620 के आसपास में पकड़ा होता तो वहाँ से हमें अच्छा रिटर्न अभी मिल रहा है। तो करंट प्राइस पर एंट्री की जा सकती है, बिल्कुल की जा सकती है, लेकिन इसके बाद नेक्स्ट लेवल अगर मार्केट में करेक्शन आता है इन फ्यूचर वापस से, बिकॉज मार्केट में अभी कंडीशन स्टेबल नहीं हुई है, कभी भी कुछ भी हो सकता है, तो वापस से 1580 का लेवल आप लोगों को ध्यान रखना है। और ऊपर की तरफ कितना होगा, 1880 का ही स्ट्रॉन्ग जो सपोर्ट था पहले वो रेजिस्टेंस का काम करेगा। तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए एक्यूमुलेशन का टाइम कब है, ये 1880 से पहले तक, 1880 से 1580 का जो लेवल है इसके बीच में जितना ज्यादा एक्यूमुलेशन अगर एस्ट्रल पॉलिटेक्निक को कर सकते हैं तो लॉन्ग टर्म में हमें रिटर्न मिल सकता है। और पहला टारगेट जो रहेगा जब भी 1880 तोड़ेगा ये, तो पहला टारगेट हमारा यही वाला रहने वाला है, ये वाला। तो शॉर्ट टर्म में 20 टू 30 परसेंट, 30 परसेंट, ट्वेंटी एट परसेंट का रिटर्न आ रहा है, तो 30 परसेंट का रिटर्न इजीली पॉसिबल है। ये एक साल का व्यू भी लेकर रखेंगे ना तो आप लोगों को अचीव होते हुए नजर आएगा। और फिर से उसके बाद जो कंपनी है आप लोगों को 48-50 परसेंट का रिटर्न दे रही होगी। थंबनेल में तो मैंने 30-40 परसेंट ही रिटर्न डाला है, लेकिन एक से दो साल के अंदर ये कंपनी 50 परसेंट से ऊपर का रिटर्न पोटेंशियल है। और जब इसका ब्रेकआउट आएगा तो फिर आप लोग देख सकते हैं ये स्टॉक कितना ऊपर जा सकता है। तो बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी एस्ट्रल पॉलिटेक्निक के अंदर आप लोगों को मिल रही है। ये मेरा व्यू है, मेरी स्टडी के अकॉर्डिंग है। मुझे पोजिशनल ट्रेडिंग में सबसे ज्यादा सक्सेस मिली है, इन्वेस्टमेंट में भी अच्छा रिटर्न मिलता है, अच्छे प्राइस पर पिक कर पाते हैं, तो वही मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूं। फाइनल डिसीजन आप लोगों का होने वाला है, आपको लेना है या नहीं लेना है, ये डिसीजन आप लोगों का है। तो आप लोग अपनी मनी मैनेजमेंट के अकॉर्डिंग पोजीशन ले सकते हैं। मैंने आप लोगों को सब कुछ बता दिया एस्ट्रल पॉलिटेक्निक के बारे में, तो आई होप आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा ताकि लोगों को पता चल सके कि अच्छे प्राइस पर जब तक अच्छी कंपनी को पिक नहीं करोगे अच्छा रिटर्न नहीं बनेगा। और अच्छी प्राइस पर पिक भी कर लिया उसके बाद भी पेशेंस, करेज और रिस्क मैनेजमेंट की जरूरत है। बस अच्छी कंपनी को होल्ड करके बैठना है। किस टाइम पर बड़ा मूव आएगा ये किसी को नहीं पता होता, इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, पार्ट्स में बाय करके रख लेते हैं। तो हम क्या करते हैं, जब भी बड़े मूव आते हैं उसके बाद अपना प्रॉफिट बुक कर लेते हैं। तो इसी तरीके से स्टॉक मार्केट चलता है। Thank you for watching this video.